दो दिल मिले तो फूल खिले और दिल से निकले S M S Dil Se, S M S Dil Se, S M S Dil Se.
Hello, welcome and good evening. मैं हूं आपके साथ आपकी दोस्त अंकिता थपलियाल, जो रोज जानती है आपके दिल का हाल, करती है आपसे प्यारी प्यारी बातें, पढ़ती है आपके प्यारे प्यारे मैसेजेस। जी हाँ, क्योंकि हमारा शो है ही ऐसा, S M S Dil Se, जहाँ होती है मैसेज के थ्रू आपकी और मेरी कनेक्टिविटी, जहाँ पढ़ती हूँ आपके दिल से भेजे गए प्यारे प्यारे मैसेजेस। तभी तो हम कहते हैं S M S Dil Se, यानी कि सोल मीट सोल। दोस्तों, जिंदगी में आपको अपनी मंजिल खुद तय करनी पड़ती है। कोई उंगली पकड़कर आपको आपकी मंजिल तक नहीं पहुंचाता है। हाँ, ये ज़रूर होता है कि कोई राहबर यानी राह दिखाने वाला आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाने का रास्ता ज़रूर बताता है। ऐसे कई लोग ज़िंदगी के सफ़र में मिलते हैं जो आपको आगे बढ़ने की राह सुझाते हैं, राह दिखाते हैं, ज़िंदगी का फ़लसफ़ा बताते हैं, जिसके आधार पर आप अपना रास्ता तय करते हैं। लेकिन बाज़ लोग वो होते हैं जो चाहते हैं कि उनकी मंजिल तक कोई दूसरा ही उन्हें लेकर जाए। उन्हें खुद पर भरोसा नहीं होता, वो हमेशा औरों के सहारे अपने मुकाम तक पहुंचने की तलाश करते हैं। मगर ऐसे लोग कभी मकाम तक नहीं पहुंचते हैं और बीच सफ़र में ही भटकते भटकते रहते हैं, जो उन्हें निराशा के गर्त में पहुंचा देता है। इसीलिए हमेशा खुद पर भरोसा रखें। जो खुद पर भरोसा करता है वही कामयाबी की मंजिल छूता है। फना निज़ामी कानपुरी ने कहा भी है, गम हर एक आंख को छलकाए ज़रूरी तो नहीं, अब्र उठे और बरस जाए ज़रूरी तो नहीं। राहबर राह मुसाफिर को दिखा देता है, वही मंजिल पे पहुंच जाए ज़रूरी तो नहीं। समझ गए? तो खुद पर भरोसा रखें, अपना रास्ता आप बनाएं और अपने मकसद तक पहुंचे। आपके लिए आज मेरी यही सलाह है। और इसी के साथ चलिए शो का आगाज करते हैं और सबसे पहले सुनते हैं प्यारा सा गीत।
इतना पर्दा में गर्दा मचल रूप के, हो इतना पर्दा में गर्दा मचल रूप के, जहिया घुंघटा उठैबू त का होई, जहिया घुंघटा उठैबू त का होई। तोहरा इनकार में, तोहरा इनकार में बटे इतना मजा, जहिया हंस के बोलैबू त का होई, जहिया हंस के बोलहिबू त का होई। मन करेला कि तोहरा के देखत रही, सामने बैठा तू हम निरेखत रही, सामने बैठा तू हम निरेखत रही।
ला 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 ला। अपना बहिया में लेला करार दे दा, हमरे दिल में बसंती बहार दे दा। मन चमन में मोहब्बत के रंगत रहे, अतना जिंदगी में हमरा तू प्यार दे दा।
मन करेला कि तोहरे के देखत रही, सामने बैठा तू हम निरेखत रही। बाट बिंदिया बाट बिंदिया हो निंदिया चोरौले हमार, बाट बिंदिया ई निंदिया चोरौले हमार। जहिया चूड़ी खनकैबू त का होई, जहिया चूड़ी खनकैबू त का होई। जिंदगी के मजा सगरो पा जइबू तू, हंस के बहिया में जहिया समा जइबू तू।
<laughs> आवा अखियन के पास अखियां निरखत रहे, प्यार के बरखा दहिया पे बरसत रहे। साथ छूटे ना सातों जन्म ले कबो, तोहरे नावे करेजवाई धड़कत रहे।
जिंदगी के मजा सगरो पा जइबू तू, हंस के बहिया में जहिया समा जइबू तू। खिल गहिल बा खिल गहिल बा जवानी के कोमल कली, खिल गइल बा जवानी के कोमल कली। मन के भंवरा ना लो भाई त का होई, मन के भंवरा ना लो भाई त का होई।
एक खूबसूरत गाना के बाद आई जा शो के आगे बढ़ावल जाओ और पढ़े शुरू कइल जाओ आपके भेजल प्यारा प्यारा मैसेज। शो में आज के पहला मैसेज जॉन बा ओके भेजले बाड़न आशीष झा। ये लिखले बाड़न, हवा पूरी होती है, भेल पूरी होती है, पानी पूरी होती है, बस एक मेरी गर्लफ्रेंड ही नहीं है जो कभी पूरी नहीं होती है। पूरी कब होगा पता नहीं। Good night, take care. Ashish, आपके मैसेज से लगता है कि आपकी ज़िंदगी में गर्लफ्रेंड की कमी है और ये कमी अभी पूरी नहीं हुई है, तो धीरज रखिए, ये कमी भी जल्द से जल्द पूरी हो जाएगी। खुद को थोड़ा स्मार्ट और स्टाइलिश बनाइए, लेकिन पहले ये बताइए कि आपने कभी किसी को प्रपोज किया भी है कि नहीं? कोई दिल को जची है भी कि नहीं? एक बात जान लीजिए कि गर्लफ्रेंड भेल पूरी या पानी पूरी नहीं है कि दुकान पर गए और ख़रीद लिया। फिर रिश्ता दिल से होता है और इसके भी कुछ टर्म एंड कंडीशंस हैं। दिल को अच्छा लगना चाहिए, उसे भी आप अच्छे लगने चाहिए और फिर अपने जज्बात का इजहार भी होना चाहिए। समझ गए? तो चलिए सुनते हैं अगला गाना।
कैसे बाबूजी से कहे, कैसे भौजी से कहे, कैसे बाबूजी से कही, कैसे भौजी से कही, कही कैसे जाके बात बड़का भैया से। ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से। ला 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 ला, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से।
का जाने बीमारी कवन हमके बधैले, जब से जवानी चढ़ल जुलुम बकैले। हाँ, का जाने बीमारी कवन हमके बधैले, जब से जवानी चढ़ल जुलुम बकैले। सौंसे देहिया गुदगुदाला, मन हवाई मोर बुझाला। सौंसे देहिया गुदगुदाला, मन हवाई मोर बुझाला। बात पूछी कैसे आम अमरैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से। ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से। कहीं आल शादी होई कबले गबनवा, कहिया भेटई है हमसे हमरो सजनवा। कहीं आल शादी होई कबले गबनवा, कहिया भेटई है हमसे हमरो सजनवा। भाग कबले हमरो जागे, कहिया मेहंदी हाथे लागे। भाग कबले हमरो जागे, कहिया मेहंदी हाथे लागे। बात पूछे लाई लगनी चिरैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से। ओ, ला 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 ला, ओ, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से, ओढ़नी प्यार करे लागल पुरवैया से।
दोस्ती हो या प्यार का रिश्ता, राह चलते नहीं होता है, बल्कि इसके लिए आपको दिल में जगह बनानी पड़ती है। क्यों, सही कह रही हूँ ना मैं? हाँ, समझ गए। चलिए वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, कहीं जाएगा नहीं, जल्दी लौटती हूँ, देखते रहिए S M S Dil Se।
S M S Dil Se।
Break के बाद आपका बहुत बहुत स्वागत है S M S Dil Se में और मैं हूँ आपकी दोस्त अंकिता थपलियाल। पढ़ रही हूँ आपके दिल का हाल इन मैसेजेस के जरिए। तो आइए अब शो को आगे बढ़ाते हैं और अगला मैसेज जो आया है उसे भेजा है रवि कुमार ने कोलकाता से। इन्होंने लिखा है, मैं मधुबनी बिहार का रहने वाला हूँ। मुझे हमेशा अपने गांव की बहुत याद आती है। वह राजा बाबू फिल्म का गाना सुनना चाहता हूँ। S M S Dil Se हमें बहुत अच्छा लगता है। रवि, ये इंसानी फितरत है कि वो कहीं भी रहे या वो जहाँ कहीं भी पैदा हुए हों, जहाँ कहीं भी पले बड़े हों, उसकी याद कभी उनके दिल से जाती नहीं है। कुछ लोग इसे होम सिकनेस भी कहते हैं, लेकिन अपने गांव, अपने शहर से जो लगाव होता है वही तो ये है होम सिकनेस। यही वजह है कि विदेशों में रहने वाले लोग भी जो तमाम मसरूफियत और तरक्की के बावजूद अपने देश, अपने गांव को नहीं भूल पाते। हाँ, मेरी समझ से ये कोई गलत भी नहीं है, अपने गांव को ज़रूर याद रखना चाहिए, लेकिन जहां आप रहते हैं, जो शहर आपको रोज़ी रोटी देता है, उसका भी सम्मान ज़रूर करना चाहिए, इज्जत करनी चाहिए। समझ गए? तो लीजिए सुनिए अपना पसंदीदा गीत।
मन के पंछी उड़े आसमानवा, हाँ मन के पंछी उड़े आसमानवा, कि बोले जिया पिया पिया हो, काहे छेड़ मोहे पगला पवनवा, कि बोले जिया पिया पिया हो।
धके अकवारी राजा चुमली है गाल हो, देह सी हराई हो खब सरम से लाल हो।
हो केसिया के छातले जिंदगी बिताएब हम, पुतरी में राखब तोके दिल में बसाइब हम।
हाय मीठी मीठी बतिया प्यार के, छतिया से लगब दिलदार के। हो पूरा होई जाई है मोरा और मनवा, पूरा होई जाई है मोरा और मनवा, कि बोले जिया पिया पिया हो, मन के पंछी उड़े आसमानवा, कि बोले जिया पिया पिया हो। करे है किसानी सैया दूर से निहारब हम, धूल माटी देही आके अचरा से झारब हम।
हाँ जिंदगी में तोहरा से दूर कब जाइब ना, क्रिया खियाला कौनो वादा भुलाइब ना।
सुख दुख बांटब हम साथ में, रही हाथ सजन के हाथ में। हो दुगो दिलवा के होई हो मिलनवा, दुगो दिलवा के होई हो मिलनवा, कि बोले जिया पिया पिया हो, मन के पंछी उड़े आसमानवा, कि बोले जिया पिया पिया हो, मन के पंछी उड़े आसमानवा, कि बोले जिया पिया पिया हो।
दोस्तों, अक्सर मैं देखती हूँ कि लोग अपने गांव या शहर के प्रति लगाव को लेकर एक तरफ रुख अख्तियार कर लेते हैं। लगता है जैसे वो अभी जहाँ रह रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, वो ख़राब जगह है। ये भी कोई अच्छी बात नहीं है। अपने से या अपनों से प्यार करने का मतलब ये नहीं कि भाग्य सब खराब या बेकार है। याद रखिए, दूसरों को सम्मान देंगे तभी आपको सम्मान भी मिलेगा। बहरहाल आगे बढ़ती हूँ और पढ़ती हूँ अगला मैसेज। और ये मैसेज हमें भेजा है साधना ने। इन्होंने लिखा है, मैं सचिन से प्यार करती हूँ, वो भी मुझे बहुत प्यार करता है। रब से यही दुआ है कि हम दोनों हमेशा ऐसे ही एक दूसरे से प्यार करते रहें, हमारे प्यार को कभी किसी की नज़र ना लगे। साधना, हमारी भी यही दुआ है कि आपके प्यार को किसी की भी नज़र ना लगे और आपका प्यार हमेशा सलामत रहे। सच्चे प्यार करने वालों के साथ खुदाई भी होती है। अगर आप किसी के बारे में गलत या बुरा नहीं सोचेंगी तो कोई आपके प्यार पर भी बुरी नज़र नहीं डाल पाएगा, दुश्मन भी नहीं। मुर्तज़ा बिल्लास का ये शेर आपके प्यार की सलामती की दुआ के लिए अर्ज़ करना चाहूँगी। नींद भी तेरे बिना अब तो सज़ा लगती है, नींद भी तेरे बिना अब तो सज़ा लगती है, चौंक पड़ता हूँ अगर आँख ज़रा लगती है। दुश्मने जा ही सही दोस्त समझता हूँ, उसे बददुआ जिसकी मुझे बन के दुआ लगती है। सुनते हैं शो का अगला गाना आपके लिए।
तोहरा जैसन केहू नइखे ए जहान में, हो तोहरा जैसन केहू नइखे ए जहान में, हो जान बसलू तू हमरा परान में, हो जान बसलू तू हमरा परान में।
तोहरा जैसन केहू नइखे ए जहान में, तोहरा जैसन केहू नइखे ए जहान में, हो जान बसेला तू हमरा परान में, हो जान बसेला तू हमरा परान में।
जैसे सूखल पतई में आवेला परान हो, डाल दहलु जान हमरा जान में तू जान हो।
हाँ, जब जब राजा जी रहेला हमरा पास हो, गोड़ रहे भुइया मन छुवेला आकाश हो।
फेल हो खब नहीं कौनो इम्तिहान में, हो फेल हो खब नहीं कौनो इम्तिहान में।
हो जान बसेला तू हमरा परान में,
हो जान बसेलू तू हमरा परान में।
तोहरा नियन जेकरा के मिली हमरा ही, एगो मेहरारू खाती औरी का चाही।
हो जब से तू हमरा के आपन लेहलू मान हो, हमरा से बढ़ के केहू नहीं खे धनवान हो।
तू त बड़ा हरदम हमरा ध्यान में, तू त बड़ा हरदम हमरा ध्यान में।
हो जान बसेलू तू हमरा परान में।
हो जान बसेला तू हमरा परान में,
हो जान बसेलू तू हमरा परान में।
हो जान बसेला तू हमरा परान में।
दोस्तों, अच्छा लगता है जब आपका प्यार हमारे इस शो को मिलता है, इतना दुलार आप हमारे शो को करते हैं, रोज़ाना इतने अच्छे अच्छे मैसेजेस हमें भेजते हैं। लेकिन वो लोग जो आज हमसे जुड़े हैं, आपको बता दूं कि आप भी हमारे शो का हिस्सा बन सकते हैं। कैसे? आपको क्या करना है, फ़ोन उठाना है, टाइप करना है एस डी एस, देना है स्पेस, टाइप करना है अपना मैसेज और उसे भेज देना है पाँच आठ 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 पर, यानी कि five double eight double eight पर। इस शो में मैं आपके मैसेजेस को पढ़ूंगी। और हाँ, याद रखिएगा, मैसेज सिर्फ मैसेज मत भेजेगा, उसमें अपना नाम और पता भी ज़रूर लिखिए। वो इसलिए क्योंकि हर फ्राइडे हम अनाउंस करते हैं अपने शो में उस लकी विनर का नाम जिसका मैसेज बना है मैसेज ऑफ the week. जी हाँ, और जब सायरन बजता है ना, उसका मतलब होता है कि अब टाइम हो गया है थोड़ा चाय पानी पीने का। यानी यहाँ पर लेती हूँ एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए S M S Dil Se।
S M S Dil Se,
Welcome back. You are watching your favorite show S M S Dil Se, which means soul meets soul, जहां सिर्फ आत्मा से आत्मा का मिलन होता है, दिल से दिल की गुफ्तगू होती है, दो दिल बात करते हैं कैसे? मैसेज के जरिए। और चलिए अब शो को आगे बढ़ाते हुए पढ़ती हूँ आपके दिल से भेजा गया अगला मैसेज। और ये मैसेज जिसे हमें भेजा है फरीदाबाद से और इसे भेजने वाले हैं राजेश। इन्होंने लिखा है, राजेश जिससे प्यार करते हैं या प्यार का दावा करते हैं उसका नाम भी इन्होंने इसमें दिया है, लेकिन हमने उनका नाम यहाँ पर इस शो में नहीं लिया है। इससे उनकी शायद बदनामी का भी डर हो सकता है, है ना। <laughs> इन्होंने लिखा है कि मैं एक भाभी जी से बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन मैं उन्हें कुछ कह नहीं पाता। कैसे मैं अपने प्यार का इजहार करूँ समझ नहीं आता। अब तो आप समझ गए होंगे कि हमने नाम क्यों नहीं लिया। ये राजेश और जिससे वो प्यार करते हैं, जिसके प्यार का दावा करते हैं, उनके हित में है। जहाँ तक राजेश आपकी बात है, तो जिससे आप प्यार का नाम दे रहे हैं वो प्यार नहीं, प्यार के नाम पर पाप करने जा रहे हैं। ये सिर्फ एक जिस्मानी आकर्षण है जो कि आपको पतन की ओर ले जाएगा, क्योंकि समाज भी ऐसे रिश्तों को अच्छी निगाह से नहीं देखता है। ज़रा सोचिए, अगर आपकी इस चाहत का पता उस महिला के पति या फिर औरों को लगेगा तो क्या रह जाएगी उनकी इज्जत समाज में, कितनी बदनामी होगी उनकी, और वो बेचारी भी मुफ्त में बदनाम होती रहेंगी। इसीलिए मेरी मानिए तो अपने दिल से एक ख्याल ना बिल्कुल निकाल दीजिए। कुछ दिन उनके बारे में नहीं सोचेंगे, सोचना बिल्कुल बंद कर देंगे तो खुद ब खुद वो आपके ख्याल से चली जाएंगी, समझे? तो चलिए अब सुनते हैं शो का अगला गाना आपके लिए।
ला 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 ला। छूट जाए जग सब रब भले रूठे, जन्म जन्म के प्रीत न टूटे। छूट जाए जग सब रब भले रूठे, जन्म जन्म के प्रीत न टूटे। ऊपर से आए बाट जुड़ के आई सजन, बंधन बंधन प्यार के बंधन हो, बंधन बंधन प्यार के बंधन।
बंधन बंधन जन्म जन्म के बंधन।
प्रीत नहीं हो खेला माटी के खिलौना, जिंदगी सहेला काट कुसा के बिछौना।
सुखी दुखी होला दुगो जिंदगी के पहिया, ऊपर वाला लेके जाए चाहे जवन रहिया।
इहे एगो ऐसन हा नहिया के डोर हो, खींचे जिंदगी भर एक दूसरा के ओर हो। दूगो दिलवा में धड़के एक धड़कन, बंधन बंधन प्यार के बंधन हो, बंधन बंधन प्यार के बंधन।
बंधन बंधन जन्म जन्म के बंधन।
चढ़ के ना उतरेला नैया के रंग हो, दुनिया ना चाही रहे मीत जब संग हो।
कहे के तनिक लागे प्यार वाली बात हो, चार दिन के चांदनी है फिर अंधेरी रात हो।
सही जुड़ल रही हाथवा से हाथ हो, सांस जब टूटी पिया तब छूटी साथ हो। जुदा नहीं करे पाई कोनो उलझन, बंधन बंधन प्यार के बंधन हो, बंधन बंधन प्यार के बंधन हो।
बंधन बंधन जन्म जन्म के बंधन।
दोस्तों, इंसान को कभी भी प्यार के नाम पर ऐसे आकर्षण में नहीं फंसना चाहिए जो नैतिक और सामाजिक रूप से गलत है। इंसान समाज में रहता है और अपने समाज परिवार के प्रति उसकी नैतिक जवाबदेही भी होती है, वह इससे दूर नहीं जा सकता। और चलिए अब अगला मैसेज पढ़ती हूँ। अगला मैसेज वरुण कुमार निराला ने भेजा है मुजफ्फरपुर से। इन्होंने एक शेर के जरिए अपने दिल के जज्बात का इजहार किया है। इन्होंने लिखा है, हर शाम से तेरा इंतज़ार करते हैं, हर ख्वाब में तेरा दीदार करते हैं, दीवाने ही तो हैं हम तेरे जो हर वक्त तेरे मिलने का इंतज़ार करते हैं। वाह, क्या बात है वरुण, बहुत खूब। वैसे मैं भूल नहीं रही हूँ तो आपका मैसेज हमें पहले भी आ चुका है, है ना? और वो भी शायद शायरी की शक्ल में ही था। जहाँ तक आपके इस शेर और शेर में छुपे एहसास की बात है तो मैं यही कहूँगी कि इश्क में दीदार और इंतज़ार, यही दो चीज़ें मायने रखती हैं। महबूब सामने हो तो उसका जी भर कर दीदार करना, और अगर दूर है तो जल्द मिलन की ख्वाहिश के इंतज़ार करना। समझ गए? तो चलिए सुनते हैं आपके प्यार के नाम एक प्यारा सा गीत।
कहेला दीवाना दिल तोहसे ये जान, तोहरे पजिनगी बाकुरबान। कहेला दीवाना दिल तोहसे ये जान, तोहरे पजिनगी बाकुरबान। जी ना सकीले होके जुदा, I love you, I love you, ओ सजनी I love you.
बाट जान जिंदगानी तोहरे नाम राजा जानी, बाट जान जिंदगानी तोहरे नाम राजा जानी। I love you, I love you, ओ सजना I love you.
मनवा रंगाइल हो, मनवा रंगाइल नेहिया के रंग में, बड़ा निक लागे गोरी तोहरा संग में।
मनवा में लाखों सपना सजवली, दिल के सवरिया तोह के बनवली। I love you, I love you, ओ सजना I love you.
हो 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 हो, हा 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 हा, हो हो हो, ला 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 ला।
हो जाने तू कैसन, हो जाने तू कैसन का देहल जादू, बाटे मोहब्बत में मनवा बेकाबू।
प्यार के ऐसन नशा हो गइल बा, दुनिया भुलाइल चैन खो गइल बा।
I love you, I love you, ओ सजना I love you.
दोस्तों, इश्क में ना इंतज़ार का अपना एक अलग ही मज़ा है, अलग ही लुत्फ है, है ना? तो लीजिए अब कर लीजिए इंतज़ार, क्योंकि यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। कहीं जाएगा नहीं, देखते रहिए S M S Dil Se.
S M S Dil Se.
Welcome back, मैं अंकिता थपलियाल S M S Dil Se में एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। एक ऐसा शो जहाँ मैसेज के ज़रिए आपकी मेरी बातें होती हैं। हम खूब सारे मैसेजेस मैं आपके पढ़ती हूँ, आपसे प्यारी प्यारी बातें करती हूँ, आपको मीठे मीठे गाने सुनाती हूँ। आप अपने दिल के एहसास मेरे साथ शेयर करते हैं, अपने दिल के जज्बात मेरे साथ शेयर करते हैं इस शो में। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिला दूं कि आपका मैसेज बन सकता है मैसेज ऑफ the week और आप हो सकते हैं वो लकी विनर जिसको Mahuaa Plus की तरफ से मिल सकता है एक आकर्षक इनाम। तो बस हमें मैसेज यूं ही भेजते रहिए, अपना प्यार मैसेज के रूप में हम तक यूं ही बरसाते रहिए। तो दोस्तों, अब जो अगला मैसेज मैं पढ़ने जा रही हूँ उसमें लीजिए, इन्होंने अपना नाम ही नहीं लिखा है, लेकिन उन्होंने क्या लिखा है आपको पढ़ के सुनाती हूँ। इन्होंने लिखा है, मैं एक लड़के से बहुत प्यार करती हूँ, वो भी मुझे प्यार करता है, पर हम अपने घर वालों को कैसे बताएं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
क्योंकि हम दोनों के घर वाले कभी नहीं मानेंगे। मेरे घर वाले मेरी शादी कहीं और करना चाहते हैं। समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूं, मैं उसके बिना नहीं रह पाऊंगी। मैं आपके कश्मकश को ज़रूर समझ सकती हूँ और शायद यही वजह है कि आपने अपना नाम नहीं दिया है। आपको डर है कि कहीं पहचान जाहिर होने के बाद आपको आपके प्यार से जुदा ना कर दिया जाए। मगर एक बात बताइए, इस कश्मकश, इस डर से क्या आप अपने प्यार के मुकाम को हासिल कर पाएंगी? आखिर डर कर कब तक अपने प्यार को छुपाएंगी आप? जिससे प्यार करती हैं उसके साथ ज़िंदगी बिताने के लिए तो आपको अपने भीतर के इस डर को दूर करना होगा, वरना आपका प्यार आपसे जुदा हो जाएगा। मेरी तो यही सलाह है कि आप दोनों अपने घर वालों को अपने प्यार के बारे में बताइए, उन्हें प्यार से समझाइए कि आपकी खुशी किस में है और ये भी कि प्यार पाप नहीं है। बदलती दुनिया में प्यार को लेकर बदलती सोच को बताइए। उम्मीद है कोई ना कोई रास्ता भी ज़रूर निकलेगा। तो सच मानिए, इस डर को साइड में कर लीजिए और हिम्मत से काम लीजिए, फिर देखिए किस प्रकार से आपकी ज़िंदगी बदलती है।
तोहरा के देख अखियां चहके लागल, चहके लागल, मनवा बहके लागल। तोहरा के देख अखियां चहके लागल, चहके लागल, मनवा बहके लागल। सोना जैसन चमकत रूप निहार ला राजा, सोना जैसन चमकत रूप निहार ला राजा। चुम्मा लेबे से पहले तनी नथुनिया टार ला राजा, चुम्मा लेबे से पहले तनी नथुनिया टार ला राजा।
हाँ, तोहरा के देख अखिया चहके लागल, चहके लागल, मनवा बहके लागल। अरे सोना जैसन सुंदर रूपवा निहारे दरानी, सोना जैसन सुंदर रूपवा निहारे दरानी। चुम्मा लेवे से पहले तनी नथुनिया टारे दरानी, चुम्मा लेवे से पहले तनी नथुनिया टारे।
दे दरानी।
दुल्हन बना के कहिया उतरबा दुवरा पे अपना डोली हो, अंगना में तोहरा कहिया पायलिया चमक चमक चम बोली हो। हाँ, दुल्हन बना के कहिया उतरबा दुवरा पे अपना डोली हो, अंगना में तोहरा कहिया पायलिया चमक चमक चम बोली हो। मान के अपना सपना दिल के सवार ला सैया, मान के अपना सपना दिल के सवार ला सैया, चुम्मा लेवे से पहले तनी नथुनिया तार ला राजा, चुम्मा लेवे से पहले तनी नथुनिया तार ला राजा।
दोस्तों, जब प्यार किया तो डरना क्या, मुझे समझ में नहीं आता। प्यार कर लेते हैं, इजहार करने से डरते हैं, घर वालों से बात करने में डरते हैं, तो फिर प्यार ही क्यों करते हैं? हम्म, ये नहीं डरता हमसे, बिल्कुल टाइम पे बचता है। तो यहाँ पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन हाँ, ब्रेक पे जाने से पहले बशीर बद्र का ये शेर ज़रूर अर्ज करना चाहूँगी। कभी तो शाम ढले अपने घर गए होते, किसी की आंख में रहकर संवर गए होते। अजीब रात थी कल, तुम भी आके लौट गए, अब आ गए थे तो पल भर ठहर गए होते। ब्रेक के बाद SMS Dil Se मैं आप सभी का बहुत बहुत एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। मैं अंकिता थपलियाल। दोस्तों, अब SMS Dil Se का अपना कारवां अपने आखिरी मुकाम पर आकर पहुंच चुका है, यानी हम शो के लास्ट सेगमेंट में आ गए हैं और अब मैं पढ़ने जा रही हूँ शो का आखिरी मैसेज। और शो का आखिरी मैसेज है, इसे भेजा है दिल्ली से और इसे भेजने वाले हैं राज। इन्होंने लिखा है, मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि वो मुझसे प्यार करती भी है कि नहीं। राज, आपकी बात से लगता है कि अभी तक आपने उस लड़की से अपने प्यार का इजहार किया ही नहीं है, वरना ये इतनी असमंजस नहीं होता। मेरी सलाह मानिए तो उसे तुरंत प्रपोज कर दीजिए। हो सकता है कि उसके दिल में अभी कोई दूसरा ना हो, वो भी आपको पसंद करती हो, लेकिन दिल की बात कहने में संकोच करती हो। एक बात याद रखिए, प्यार में देरी अच्छी नहीं होती। कभी कभी ये देरी हमेशा के लिए दूरी का कारण बन जाती है। समझ गए? तो तुरंत इजहार मोहब्बत कर दीजिए, लेकिन उससे पहले सुन लीजिए शो का ये आखिरी गाना।
ट्यूनिंग करा ला है अपना, ट्यूनिंग करा ला अपना जवानी के बाजा, ए रानी आ जाहो, ए रानी आ जाहो, खोल दी तहरा दिल के दरवाजा, ए रानी आ जाहो, खोल दी तहरा दिल के दरवाजा। ट्यूनिंग करा ला अपना जवानी के बाजा, ए रानी आ जाहो, ए रानी आ जाहो, खोल दी तहरा दिल के दरवाजा, ए रानी आ जाहो, खोल दी तहरा दिलवा के दरवाजा।
Too late for niggas to get religious and start reading. How you yelling out when I'm back to thirty, thirty, right?
Yeah, so this blood streams through my nuts seams, run up on them wrong and you.
Tuning से दिल के लागी तार झनझनाए, मोहब्बत के लगबू तू गीत गुनगुनाए। ट्यूनिंग से दिल के लागी तार झनझनाए, मोहब्बत के लगबू तू गीत गुनगुनाए। बहिया में अबू त निकली धुन ताजा ताजा, ए रानी आ जाहो, ए रानी आ जाहो, खोल दी तहरा दिल के दरवाजा, ए रानी आजा, खोल दी तहरा दिल के दरवाजा। प्यार वाला बाजा जब ले बाजेला बेसुरा, जिंदगी जवानी दोनों रहेला अधूरा। हई प्यार वाला बाजा जब ले बाजेला बेसुरा, जिंदगी जवानी दोनों रहेला अधूरा। हमरा के मानी के अपना दिलवा के राजा, ये रानी आ जाहो, ए रानी आ जाहो, खोल दी तहरा दिलवा के, हई ए रानी आ जाहो, खोल दी तहरा दिलवा के दरवाजा। ट्यूनिंग करा ला है अपना जवानी के बाजा, ए रानी आ जाहो, ए रानी आ जाहो, खोल दी तहरा दिल के, हई आवे के बा, खोल दी तहरा दिल के दरवाजा, ए रानी।
Tick tock tick tock, जी हाँ, घड़ी की सुई बोल रही है कि अब समय हो गया है टाटा बाय बाय कहने का। लेकिन हाँ, जाने से पहले आपसे ज़रूर कहना चाहूँगी कि आज जो हमने मैसेज पढ़े हैं भाई, उन्हें पढ़कर मुझे तो बहुत मज़ा आया। लेकिन हाँ, अब वो दर्शक जो ये सोच रहे हैं कि भाई हमें भी मैसेज भेजने हैं, हमें भी अंकिता से ढेर सारी बातें करनी है, लेकिन क्या करें, बता देती हूँ क्या करना है आपको। फ़ोन को उठा लीजिए, टाइप कीजिए एस डी एस, दीजिए स्पेस, टाइप कीजिए अपना मैसेज और उसे भेज दीजिए five eight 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 पर, यानी कि पाँच आठ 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 पर। याद रखिएगा, आपके जो मैसेज यहाँ पर आएंगे उन्हें मैं पढ़ूंगी तो सही, आपसे बातें भी करूंगी, आपको बहुत सारी सलाह भी दूंगी, प्यारे प्यारे गाने भी सुनाऊंगी, लेकिन उसी के साथ साथ आपको एक मौका दूंगी Mahuaa Plus की तरफ से एक आकर्षक इनाम जीतने का। वो कैसे? जब आपका मैसेज छुएगा मेरे दिल को। जी हाँ, तो प्यारे प्यारे मैसेजेस करिएगा, अच्छे अच्छे मैसेजेस करिएगा ताकि आप बन जाएं कौन? लकी विनर, यानी कि मैसेज ऑफ the week. तो चलिए दर्शकों, अब इस वादे के साथ कि आपसे फिर होगी मुलाकात, पढ़ूंगी आपके दिल से भेजे गए प्यारे प्यारे मैसेजेस। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। Till then take care and bye bye to all.
दो दिल मिले तो फूल खिले और दिल से निकले S M S Dil Se, S M S Dil Se, S M S Dil Se.